हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर PS Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा Red Line Symptom का 91 वीडियो है। इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ दवाइयों का Red Line Symptom बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई का नाम है कैलेंडुला। कैलेंडुला का एक Red Line Symptom यह है, इंजरी कहीं हुआ है तो जितना इंजरी नहीं हुआ है उससे ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो इसमें अक्सर हम लोग आर्निका देते हैं अक्सर, लेकिन एग्जैक्ट यही सिम्टम है कि दर्द इंजरी थोड़ा सा हुआ है और दर्द ज़्यादा हुआ है, दर्द का एहसास ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसे में आपको कैलेंडुला देना है। कैलेंडुला 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार कुछ दिन दीजिए, तो इस तरह का दर्द इंजरी जो हल्का इंजरी से दर्द ज़्यादा हो रहा है ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Glonoine और इसका Red Line Symptom एक खास यह है कि अगर कहीं पर चोट लगी थी, लॉन्ग एगो, बहुत दिन पहले चोट लगी थी और दर्द हो रहा है और ठीक नहीं हो रहा है, तो अगर डीपर टिश्यू में चोट लगी है तो उसके लिए तो हमें एक वीडियो में बोलूँगे बेलिस पर देना है। लेकिन अगर जो चोट काफ़ी दिनों की है, ठीक नहीं हो रहा है, तो इसमें भी आपको आर्निका कैलेंडुला देने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें आपको Glonoine देना है। Glonoine 200 सप्ताह में एक बार दीजिए जब तक कि आपका दर्द नहीं ठीक हो जाता है। लेकिन सिम्टम मैच तभी होगा जब आपका ये इंजरी आपको लॉन्ग एगो हुई थी और दर्द अभी तक हो रहा है, तब इसमें Glonoine एक रामबाण की तरह काम करती है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है मेडोरिनम। और मेडोरिनम का एक खास Red Line Symptom यह है कि जन्म से ही शरीर के किसी भी हिस्से में, हाथ में, पाँव में, पेट में, पीठ पर एक जन्म लेते ही एक रेड मार्क हो गया है, तो इसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनल दवाई या और कोई सिम्टम जाने की जरूरत नहीं है। तो इसका एक Red Line Symptom यह है कि जो है जन्म से ही जो है रेड मार्क हो गया है, लाल निशान हो गया है, इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेडोरिनम 200 सप्ताह में एक बार लगातार दीजिए कम से कम 6 महीना, तो आपका इस तरह से जो बाई बर्थ रेड मार्क है वो आपका ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है काली साइनेटम। इसका Red Line Symptom यह है पावर ऑफ स्पीच गॉन, आपका बोलने की शक्ति खत्म हो गई है। कारण कोई भी हो, पैरालिसिस हुआ हो या गले में कोई भी दिक्कत हो, प्रॉब्लम कुछ भी हो, अगर पावर ऑफ स्पीच चली गई हो लेकिन इंटेलिजेंसी बरकरार है, पेशेंट इंटेलिजेंट है, सब चीज़ देख रहा है, सुन रहा है, इंटेलिजेंट है, लेकिन पावर चला गया है, तो ऐसे पेशेंट को आप काली साइनेटम 30 पावर में एक महीना दीजिए, 2-2 बूंद, उसके बाद में हफ्ता में एक बार दीजिए। तो किसी भी कारण से अगर पावर ऑफ स्पीच लास्ट हो गई है लेकिन पेशेंट को इंटेलिजेंट होना चाहिए, तभी यह दवाई काम करेगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है कैक्टस और इसका Red Line Symptom यह है कि पीरियोडिक न्यूरल्जिया, माने कि अगर न्यूरल्जिया आपको नर्व में दर्द हो रहा है 8 बजे तो अगले दिन फिर 8 बजे होगा। दर्द कहीं भी हो, किसी भी जगह हो, अगर वह न्यूरल्जिया एक खास पीरियोडिक टाइम पर आती है, एक खास निश्चित टाइम पर आती है, तो इसके लिए कैक्टस 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार दीजिए, तो आपका जो पीरियोडिक न्यूरल्जिया होता है ये आपका ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है स्टिक्टा।
और इसका एक Red Line Symptom है कि tendency to blow the nose, ऐसे हमेशा करना पड़ता है, tendency to blow the nose without water discharge, discharge कुछ नहीं हो रहा है लेकिन पेशेंट हमेशा हमेशा ब्लो करता है। तो इसके लिए स्टिक्टा दवाई बढ़िया है। स्टिक्टा जो है 30 पावर में 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार ले लीजिए। अगर आपका नोज ड्राई हो गया है, अब आपको हमेशा tendency to blow the nose, हमेशा जो है नाक ऐसे करने की आदत है, तो इस दवाई से आपकी प्रॉब्लम हर हाल में ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है स्पाइजेरिया। इसमें क्या होता है कि जो हार्ट का जो पल्पिटेशन होता है, धड़कन होता है, वो जो है इतना तेज होता है कि आप आराम से उसको देख सकते हैं और सुन सकते हैं। पल्पिटेशन की तो ढेर सारी दवाई है, लेकिन स्पाइजीरिया का जो होता है पल्पिटेशन वो जो है वायलेंट होता है, विजिबल होता है, आप देख सकते हैं हार्ट ऐसे ऐसे कर रहा है और आप उसको कान से सुन भी सकते हैं, ऐसा और किसी मेडिसिन में नहीं है। तो अगर ऐसा सिम्टम मिलता है तो आप जो है ऐसे केस में, ऐसे पल्पिटेशन के केस में स्पाइजीरिया 30 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार दीजिए, उसके बाद में हफ्ता में एक बार दीजिए। तो आपका पल्पिटेशन अगर इस तरह का हो रहा है, विजिबल हो रहा है और सुनाई भी पड़ रहा है और दिखाई भी पड़ रहा है, तभी स्पाइजीरिया काम करेगी, ठीक है। दोस्तों अगली दवाई का नाम है लाइकोपोडियम और इसका एक खास Red Line Symptom यह है कि आपको जो है पीरियोडिक वेजाइनल डिस्चार्ज होता है, माने वेजाइनल डिस्चार्ज पीरियोडिक हो गया हो, अगर जो है 4 दिन बाद हो रहा है तो फिर जो है अगले 4 दिन बाद ही होगा और फिर अगले 4 दिन बाद ही होगा, माने पीरियोडिक वेजाइनल डिस्चार्ज। अगर ऐसा सिम्टम है तो आप जो है इस दवाई को दीजिए, 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार दीजिए, इस दवाई से आपको पूर्ण रूप से आराम हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको कुछ दवाइयों का Red Line Symptom बताया और उससे संबंधित कुछ सिम्टम बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो आप आपको व्हाट्सएप मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा है आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।